नमस्कार हमार ब्यार में आपका स्वागत में राहुलोश आपके साथ छप्रा में लाल बालू के अवैद खनन और परिवहन पर रोक लगाने के लिए चापे मारी की गई है टीम सारन राजिश मेडा और इसपी संतोष कमार ने दलबल के साथ सदर प्रखंट के दियारा इलाक रायपूर बिनगावा में चापे मारी की है जहां 49 लोगों को गिरपतार किया गया है साथी बालू के अवैद ब्यापार में लगे 11 ट्रक दो लोडर और 6 बाईकों को जब्त कर लिया गया है तो छप्रा से खबर जान लाल बालू के अवैद खनन और परिवहन पर रोक लग लगतार किया गया है साथी बालू के अवैद ब्यापार में लगे 11 ट्रक दो लोडर और 6 बाईक को जब्त कर लिया गया है तो छप्रा जहां अवैद बालू खनन के मामले लगतार सामने आते हैं दियरा इलाकों में और इस बार बड़ी कारवाई की गई है बड़ा एक्शन किया गया है कि तरप से मौकेश से 49 लोगों कीरवतार किया गया है और इसांट साथ छे पाईक को जब्त किया गया है तो डीमस्पी के नित्रित्तों में दियारा इलाके राइपुर बिन गावा में चापे मारी की गई है जहां से 49 लोगों की गिरबतारी इसला प्रशासन ने की है साथ ही कई गाड़ियों को जब तक ही आ गया है छे बाइक भी जब तक ही गई है तो छपरा से खबर जहां अवायद बालू खननन और परिवहन को लेकर चापे मारी डीमस्पी के नित्रित्तों में दियारा इलाके राइपुर बिन गावा में चापे मारी हुई है डीम सारण राजेश मिना और स्पी संतुष कुमार ने दलबल के साथ सदर परिखंड के दियारा इलाके राइपुर बिन गावा में चापे मारी किये जहां से 49 लोगों को गिरफतार किया गया है साथी बालू के अबायद वैपार में लगे 11 ट्रक, 2 लोडर और 6 बाइक को जब्त किया गया है तो शप्रास से खबर चापे अबायद दालू खननन और परिवान को लेकर पुलस ने चापे मारी किये टीमस्पी के नत्रत्तु में या चापे मारी दियारा इलाके के रायपूर बिनगावा में की गई है और यहां से 49 लोगों की गिरफतारी